ग्राउंड जीरो खबर के प्रायोज खमा सुपर थर्टिफाइब करिय इंस्टिट्यूट नीट और नर्सिंग में सबसे ज़्यादा चैन देवाला संस्थान पता थर्ड फ्लोर रमा गोविन पैलिस सिर्मोर चौक रीवा मद्यप्रिदेश में आदर्स आचार सहिता जो है लागू हो चुकी है अब पूरा जीला प्रशासन के अमला निर्वेग्न चुनाओ कराबे खातिर रात दिन बराबर महनत कह रहा है हमरे साथ कलेक्टर साहब है जिनके तवरा लगातार जो है हर छेतरं के निगरानी के कीन जा सर जो तैयारिया है इस चुनाओ को इस मतदान को जो 17 नौंबर की तारीक हाई है उसको निर्वेग्नूप से कराने के लिए क्या कुछ तैयारिया चल रही है क्या कुछ इंतजाम हो गया है भारत निर्वाचन आयोग और मुख निर्वाचन पदादिकारी मेद्यप्रदेश के निर्देश अनुसार नौ तारीक को जब से आचार सनिता प्रभाव सील हुई है निर्वाचन की समय सारने की घोशना की गई है उस समय से जो समय सीमा में जो आयोग के निर्देश दिये गए हैं और जो सेडूल जारी किया गया है उस अनुसार से जिला प्रसासन निर्व अधिकारियों को में लगा हुआ है 21 तारीक से आप सभी जानते हैं कि नॉमिनेशन प्रारंब होगा तो सबसे प्रथम जो चरन है इसमें कि आचार सनीता का पालन हो दिन प्रति दिन और 21 तारीक से जो नॉमिनेशन के प्रकिरिया है वो अच्छे तरीके से संपन हो इसके रही थी राजनितिक दलों की बैठक हमारी हो चुकी है मीडिया प्रतिनी दियों के साथ बैठक हो चुकी है और बीच बीच में हम लोग और चर्चा करते रहेंगे बांकी छेत्रों का भिरमन भी लगातार समंदेत छेत्र के HDM और पुलिस ओफिसर्स पैसिलदार और हम लोगों के द्वारा भी जिलास्तर के दिकारियों के द्वारा भी लगातार किये जा रहे हैं ताकि कहीं से भी कोई इस्थिति और प्रिये इस्थिति निर्मित नहीं हो आचारतनिता का अक्छर सा फालन हो और अन्य जो सान्ति पूर्ण और निस्पक्ष चुनाब के लिए की जा सकती हैं उसके लिए लगातार तयारी जारी रह सकती है तो सबसे बड़ी एक चुनोती यह होती है सम्वेदन सील और आती सम्वेदन सील को चन्नित करना और उनका इंतजाम करना क्या कुछ तैयारिया हो गई है उस कोई भी छेत्र वैसे हैं जहांपे कि किसी भी प्रकार की और प्रियस्थती की संभाब ना बन सकती है एक निरंतर प्रकिरिया है लोग लगातार इसमें सुचनाय संक्रित कर रहे हैं हमारा प्रियास यही रहेगा कि चुनाब के बहुत पहले जब चुनाब तक भी जाने की पुझा मताता जागरुकता को लेकर ये देखा जाया तो हर बार बड़ी चुनौती रहती है जीला प्रसाशन के लिए निर्वाचन आयोग के लिए कि साथ फिस्दी मदान ही हो पाता है क्या कुछ इस बार आप लोगों के द्वरा प्रयास किये जाएंगी कि मतदान प्रतिसत पर बढ़ होती हो और मदाता जागरुकता कि मेहनत का ही परिणाम है कि हम अपने एपी रैसियो को काफी अच्छी परसेंटेर से बढ़ा पाने में सक्षम हुए हैं यही टीम लगवा काम कर रही है तो निश्चीत रूप से मतदाताओं को आसानी से मतदान केंदर तक पहुंचे और वोटर टर्न आउट बड़े इसके लिए भी स्विप एक्टिविटी जारी रहेगी और इसके लिए एन्य सभी केंदरों पर अच्छी विवस्थाएं करना केंदर के बारे में सूचनाएं देना जो वोटर पर ची आएगी जब बनके आएगी तो उसका वित्रण समय से कराना ये सारे तमाम उपाएं हैं जिन पे की लगातार सभी विभाग काम करते रहेंगे जिससे कि एक अच्छे सुखा दनुभव के साथ मतदाता है मतदान के अंदरों तक पहुंच पाएंगे और ब जिक आएब के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं कि क्या जगृता है और इस्पे आरो स्तर पे और जिले स्तर पे नोडल अधिकारी तैनात कर दिए गए दिन प्रति दिन सीवी जिल के माध्यम से जो भी हमें सिकायतें प्राप्त होई उस पर नजर रखी जा रही है जहां कहीं भी थोड़ी से भी गंभीर प्रकृति की सिकायत है उस पर विशेश दियान रखा जारा है मद्दाता के लिए क्या अपील करेंगे से अपील है कि ये लोकतंतर का तेवहार है इसमें काफी बड़ी संख्या में नए मद्दाता युबा मद्दाता भी जुड़े हैं और जो आयूबर्ग के मद्दाता हैं वो तो हैं ही लगभग 10 लाग से ज्यादा मद्दाताओं की इसके लिए आयोग भी लगातार प्रियास कर रहा है जिलाप्रसासन कर रहा है किसी भी केंदर पर ऐसी नौबत नहीं आएगी इसलिए भैमुक्त वाताबुरण में सभी आराम से सुख़द अनबाब के साथ है अपने मता दिकार का प्रियोग करेंगे तभी ये लोकतंतर का उ साथ तोर में एक आसा जाहिर कीन गई ही और अपने हर इंतजाम के बारे मां बातों बताई गई ही उनके द्वारे ये कहा जाला है कि एदर की भैमुक्त वाताबरण मां अधिक से अधिक मतदान कराओं हमार जो है उद्देश है अब देखा प्रतिसद यदि देखा जाए त जब देखा जाए आए आए